सो अब आ रहे हैं अपन लोग अपने कॉंसेप्ट के ओपर जिसका नाम है आसेट बीटा बोल सकते हो प्रोजेक्ट बीटा अन्लिवर्ट बीटा मैं आपको यहां पे जो इस एंचन वाली चीज के लिए सोचना ही नहीं है जी हा तो जो भी चीज आप उप्शन में चोड़के जाओ उसको मैं सिंप्लिफाइब कर चुका हूं डोंट वरी एंड उसको सिंप्लिफाइब वे में अपने को यहां पे करना है वैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जिनको कोई कोई चैप्टर में यह जैसे कुछ लोग है जिनको वाइस अधर वाइस लेक्चर और फेज वाइस लेक्टर जैसे अगर आपको कभी ऐसा कुछ इशू लगे you can definitely rely on my phase wise or chapter wise lectures नीचे देखो description पे यहाँ पे number दिया है ticker पे you can call on that number and take all details right on that note अब start करते है अपन लोग project बीटा के साथ so what exactly is this देखो listed बीटा कितना important है अपने को portfolio management के CAPM श्यार पे ने बता है कि कितना important concept है fundamental है beta उससे अपने को पता चलता है volatility of a particular share with that of the market so it is very important yes sir अब यही जो मेरा beta है hello आपको बोल रहा हो यही जो मेरा beta है यह मेरे listed companies के लिए तो निगालना बहुत easy है difference of security return upon difference of market return उससे मैं security beta of listed company find कर लूँगा what about beta of unlisted company वो भी तो मेरे को चाहिए होता है कही बार buying and selling of unlisted companies हो रहा हो तू उसके लिए मुझे ज़रूद पढ़ती है and that is where we have the concept of project beta क्या to calculate the beta of will help us to calculate the beta of equity shares of unlisted companies hello beta of equity shares of unlisted company हाग क्या चलो आजाओ देखते है सबसे पहला है मेरा scenario यह तो सबसे पहले चीज मेरे को जो करने बस आपको इसतना ही follow करना है इसके साथ ही example भी दे दूँगा public example भी हो गया ना तुम लोग को फिर और कुछ देखने के जरूरती नहीं है सबसे पहला काम यह जो यह पार्ट है दो सिनारियो जए एक सिनारियो एक सिनारियो बी सिनारियो के उपर मैं पहले बात करता हूं सबसे पहला काम होता है आपको asset beta find करना है लिस्टेड कमपनी का वो लिस्टेड कमपनी का asset beta is called as proxy beta for unlisted company फिर unlisted company के लिए वो ही same asset beta use करना है और उससे आपको unlisted company का beta मिल जाएगा सबसे पहले find out क्या करना है listed company का asset beta तो सबसे पहले अपने को यहापे लिखना है beta of equity into जो भी weight है equity का तो equity upon equity plus debt into one minus t फिर बाद में आ जाता है debt debt का जो weight है into debt into one minus t upon e plus d into one minus t तो यहाँ पे अगर आप लोग note करोगे तो मेरे पास यह जो दोनों चीज़े है उसमें अपन लोग weight से multiply कर रहे हैं किसको अपने beta equity तो देखो beta equity of listed shares तो available होता है अपन लोगो तो निकलना भी आता ह beta of debt question देगा नहीं दिया तो अपने को assume करना है zero यह देखो इदर क्या लिखा है beta debt is to be assumed zero in absence of information तो जैसे यह मेरा beta debt zero होता है कैना इसे यह पूरा का पूरा value zero हो गया अब यह value zero हो गया बाकी मेरे पास यह values है मुझे मिल जाएगा asset beta ठीक है आभी clear everybody yes sir अब जैसे यह मेरे को asset beta मिला same formula मैंने वापस लिख दिया यह मुझे asset beta यहाँ पे substitute करना है जो asset beta मेरे listed company का है वह asset beta मेरे unlisted company का भी होगा is equal to beta of equity यह मेरे लिए आ जाएगा balancing figure यह मेरे लिए है balancing figure into ratio क्या equity upon equity plus debt into one minus d plus जो मेरा यहाँ पे beta of debt है उसको multiply कर दिया अगर यह given हुआ तो ठीक otherwise यह zero होता है अगर यह zero हुआ तो आपका जो balancing figure है वो beta equity आपको मिल जाएगा चलो वापस से एक बार revise करते है everybody pay attention revision के अंतर revision वाँ सो अपने को find out करना है सबसे पहले क्या listed company का asset beta सर कैसे find out करेंगे it will be beta of equity into weight of equity so weight of equity मतलब e upon e e क्या value of equity दिया होगा question में tension नहीं लेने का बिटा जो usually zero होगा अगर नहीं है तो टीक है question में दिया है तो डाल देंगे d into one minus t तो d के value of debt into one minus t upon equity plus debt into value of debt into one minus t वो तो अपनों करी सकते तो यह आ गया यह आ गया जीरो अगर ले लिया अगर यह कुछ नहीं दिया है तो and finally अलो finally अपने को मिल जाएगा बीटा ओफ इक्विटी बीटा ओफ स्ट बीटा ओफ लिस्टेड कंपनी बीटा ओफ इक्विटी तो दिया वाई होगा इसको यहां पे सब्स्टिट्यूट कर दो the moment we substitute it here अधा काम हो गया क्योंकि अपने पास यह है यह value of equity value of debt अपने का मिल जाएगा इसे बीटा ओपर से मिल गया है बीटा इक्विटी विल बिकम बैलेंसिंग फिगर अभी क्लियर अभी बाड़ी आओ एक्सम कर लें फड़ा फट और हो जाएगा संकाल पनलिस्टेट कंपनी उसका मिरको अगर find out करना है वीटा ओफ इक्विटी तो म भी मैंने यहां पे कर दिया प्लस बीटा ओफ डेट कुछ नहीं दिया है तो जीरो अजूम तूबी जीरो इन अप्सेंस ऑफ इंपरमेशन मुझे मिल गया असेट बीटा इधर आजट इस उसको इधर मैंने देखो सब्स्टिटीट कर दिया इधर आजट इस इधर आजट मैंने सब्स्टिटीट कर दिया बीटा इक्विटी इंटू सेम वैल्यू ऑफ इक्विटी अपॉन वैल्यू अफ इक्विटी प्लस डेट वैल्यू अफ डेट इन्ट इन्ट करके मुझे मिल गया बैलेंसिंग फिगर और देट इस 1.64 फिर बाद में आ जाता है सिनारियो ब सेनारियो बी मेरा अगर आगर दो बिजनसे है और डोनों का आपको डेट बीटा ऐसे करना होगा उसके वेट के साथ आपको ओडिटा कमपनी का asset beta मिल जाए तो weight of business 1 into beta asset of business 1 plus weight of business 2 into asset beta of business 2 अपने को मिल जाएगा from above formula hello अपने को मिल जाएगा from above formula asset beta asset beta ये अपने को मिल जाएगा फिर बाकी सब चीजे तो अपने पास है e है e plus d into 1 minus t है ये कुछ नहीं दिया है तो 0 अगर यह दिया होगा तो इसको सब्सक्राइब कर लेंगे balancing figure will be beta equity जो अपने लोग ढूंड रहे है जो अपने लोग ढूंड रहे है अभी clear everybody so that's how the whole system works got it guys example करते है तो यह अपने को clarity आएगा तो यह देखो यहाँ पर asset beta दिया हुए दो company का ratio weight दिया हुए दोनों company का अपन लोग ने यहाँ पर asset beta overall find कर लिया इधर लिया फिर बाद में दोनों company का debt और equity दिया है तो value of equity है value of debt भी है इस question में debt का beta भी दिया है तो वो भी अपन लोग ने यहाँ पर substitute कर दिया we will get hello we will get the balancing figure we will get the balancing figure and that is beta of equity done यह हो गया मेरा project beta asset beta जिससे आपको डर लगता था अब नहीं दो खाली तरीके use करने है बस आप properly यह magic book को वापस go through कर लो वापस से दो तीन बार मेरा lecture सुन लो set हो जाएगा मैं तो बोलता हूँ जो example दिये वो साथ साथ में solve कर लो और क्या चाहिए